नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है vijay kumar giri और मैं आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Suga classes for agriculture पर। दोस्तों, आज हम सब लोग एक कॉम्पिटिटिव बुक ऑफ agriculture जिसको डॉक्टर निमरा सुंडा जी ने लिखा है, आज हम लोग इसका साठवां लेक्चर पढ़ने वाले हैं, जिसमें आज हम लोग पढ़ेंगे cultivation of tea and tobacco, जो हमारा चाय है और जो तंबाकू है, इनकी खेती के बारे में पढ़ेंगे। यही दो क्रॉप लास्ट में एग्रोनॉमी की बची थी, बाकी इसके बाद एग्रोनॉमी खत्म हो जाएगा। आने वाले दो से चार लेक्चर के अंदर हम वीड साइंस भी कवर कर लेंगे और जैसे ही आपका एग्रोनॉमी खत्म होगा उसके तुरंत बाद से ही हम फिर सॉइल साइंस पढ़ाना स्टार्ट करेंगे। मैं आप लोगों को पढ़ाना स्टार्ट करूँ इससे पहले एक छोटी सी जानकारी है कि मेरा एक दूसरा चैनल है जो सही बात है नाम से है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप जाकर वहाँ पर उस चैनल चैनल को भी सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट कर सकते हैं। वो चैनल मैंने स्पेशली बनाया है कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए। एग्रीकल्चर से रिलेटेड जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम होंगे उस पर फोकस करते हुए डेडिकेटेड वीडियो आपको वहाँ पर मिलेगी। यहाँ पर जैसे हम पढ़ा रहे हैं तो यहाँ पर जो Bsc Agriculture करने के लिए जो इम्पोर्टेंट है या बेसिक इम्प्रूव करने के लिए ये इस चैनल पर वीडियो आएगी और कॉम्पिटिटिव एग्जाम को के फोकस करते हुए उस चैनल पर वीडियो आप लोगों को मिलेगी। सूचना जो आपकी थी इतनी ही थी। I hope कि आप जो मेरा दूसरा चैनल है उसको यार सपोर्ट ज़रूर करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। टी सबसे पहले जान लेते हैं कि जो टी होता है इसका बोटेनिकल नेम क्या होता है। तो टी का जो बोटेनिकल नेम होता है वो होता है कमेलिया चाइनेंसिस। क्या होता है? कमेलिया चाइनेंसिस। यहाँ पर लिखा है कमेलिया स्पेसीज, दोनों मान सकते हो। स्पेसीज में चाइनेंसिस होता है और कई ढेर सारी स्पेसीज होती हैं जिसमें कमेलिया चाइनेंसिस जो है वो सबसे फेमस स्पेसीज मानी जाती है। इसको क्वीन ऑफ बेवरेज भी कहते हैं, मतलब कि पेय पदार्थों की रानी। बेवरेज का मतलब जिससे हम पेय पदार्थ बनाते हैं, जिसका हम पीने में यूज करते हैं, जैसे चाय हो गया, कॉफ़ी हो गया, इस तरीके की जो चीज़ें होती हैं उनको हम क्या कहते हैं, बेवरेज। अगर हम फैमिली की बात करें तो थिएसी फैमिली से ये बिलोंग करता है, जिसको हम कैमेलियसी फैमिली भी कहते हैं, यानी कि थिएसी भी कह सकते हो और कैमेलियसी भी कह सकते हो। तो टी थी, टी थी, ध्यान से अगर बोलो तो टी थी तो थिएसी निकल जा रहा है। अगर कैमेलिया, कैमेलिया चाइनेंसिस का बोटेनिकल नेम याद कर लोगे तो कैमेलिया से कैमेलियसी याद हो जाएगा, तो कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी। बस आपको केवल कितना याद करना पड़ेगा, बोटेनिकल नेम याद करना पड़ेगा। अगर आपको बोटेनिकल नेम याद है तो आराम से याद हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। अगर हम ओरिजिन प्लेस की बात करें तो चाइना इसका ओरिजिन प्लेस माना जाता है, मतलब चाइना में सबसे पहले जो चाय की खेती स्टार्ट करी गई थी। अगर एरिया और डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें तो इंडिया जो है ये सबसे बड़ा प्रोड्यूसर भी है, सबसे बड़ा कंज्यूमर भी है और एक्सपोर्टर भी है। पूरी दुनिया में अगर हम चाय के प्रोडक्शन की बात करें तो इंडिया सबसे ज़्यादा प्रोड्यूस भी करता है, सबसे ज़्यादा अपना कंज्यूम भी करता है और जो बच जाता है उसमें सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट भी करता है। तो सबसे बड़ा कंज्यूमर, एक्सपोर्टर और प्रोड्यूसर तीनों है। अगर हम इंडिया में बात करें तो आसाम जो स्टेट है वो टी के प्रोडक्शन में लीडिंग पर है, मतलब उसका एरिया और प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा है, फर्स्ट पोजीशन है इसका प्रोडक्शन में आसाम का। आसाम में इसकी चाय के बहुत बड़े बड़े बागान बहुत ढेर सारे मिलते हैं। और वहाँ पर जो पहाड़ हैं वहाँ पर ढेर सारे जो पहाड़ हैं वहाँ पर यहाँ tea की खेती करने को मिलती है। अगर हम बात करें अनदर ग्रोइंग एरियाज़ की, तो उसमें जो आपका दार्जिलिंग है जो वेस्ट बंगाल में पड़ता है, या उसके साथ साथ जो नीलगिरी हिल्स है जो तमिलनाडु में पड़ता है, तो यहाँ पर भी इसकी खेती होती है। कहाँ कहाँ होती है? सबसे पहला तो आसाम में होती है, सबसे ज़्यादा एरिया में होती है, सबसे ज़्यादा वहाँ प्रोडक्शन होता है। उसके साथ साथ दार्जिलिंग वेस्ट बंगाल में होती है जो आसाम से सटा हुआ एरिया है, और नीलगिरी जो तमिलनाडु के आसपास में है वहाँ पर इसकी खेती की जाती है। The best method of plucking is two leaves and one bud. इसके प्लकिंग का जो मेथड होता है वो सबसे अच्छा कब माना जाता है? जब पत्तियाँ मुलायम होती हैं। जब पत्ती मुलायम होगी तो हमारा जो चाय होगा उसका स्वाद अच्छा आएगा, तब हम मानते हैं अगर पत्ती मुलायम होगी तो उसकी क्वालिटी अच्छी होगी। और मुलायम पत्तियाँ सबसे कहाँ होती हैं? बिल्कुल सबसे टर्मिनल पोर्शन पर। किसी भी प्लांट के जो टर्मिनल पोर्शन होता है, सबसे ऊपरी भाग होता है, वहाँ पर जो पत्तियाँ निकली होती हैं वो पत्तियाँ सबसे मुलायम होती हैं। तो उसको हम जब प्लकिंग करते हैं, उसको जब तुड़ाई करते हैं, तो उसकी तुड़ाई में ऊपर की दो पत्तियाँ और एक बड, इन दोनों चीज़ों को लेते हैं, मतलब दो पत्ती और एक बड। जब हम पत्ती तोड़ेंगे तो पत्ती रहती है दो और ऊपर का एक बड रहता है, उन तीनों को ऐसे पकड़ के तोड़ लेते हैं, फिर इसी तरीके से इकट्ठा करते हैं, फिर बाद में उसको प्रोसेसिंग करते हैं। प्रोसेसिंग इसकी कैसे करी जाती है, पोस्ट हार्वेस्ट जब हम पढ़ाएंगे तो उसमें डिटेल में बता देंगे। अगर हम बात करें इम्पेराटा सिलेंड्रिका, जिसको हम बोलते हैं थैच ग्रास, ये सबसे इम्पॉर्टेंट वीड ग्रास होती है जो आपका किसमें पाया जाता है, जो tea में पाया जाता है। इसका क्या नाम है? इम्पेराटा सिलेंड्रिका। ये जो आपका TeaCultivation है उसमें ये मेन वीड पाया जाता है, यही है उस वीड का, वो वीड देखने में इसी तरीके से कुछ लगता है। अगर हम tobacco की बात करें तो हमारा जो tobacco होता है, तो tea की आपकी जो क्रॉप थी वो ख़त्म हुई है, बाकी अब आपका अगला जो क्रॉप है वो है tobacco. Sodic soil are unfit for tobacco production because the plants absorb a lot of chloride ion, which results in a poor burning quality of leaves and a mild acidic soil. pH 5 to 6 are always better for the production of superior quality leaf. अगर हम tobacco की बात करें तो tobacco की जो क्रॉप होती है वो सोडिक सॉइल में नहीं ग्रो करनी चाहिए, उसको हम प्रेफर करते हैं एसिडिक सॉइल में ग्रो करना, जिसका सॉइल का पीएच 5 से 6 के आसपास हो। स्लाइटली एसिडिक सॉइल जो होती है वो tobacco को कल्टीवेशन के लिए सबसे अच्छी मानी जाती है। सोडिक सॉइल अच्छी क्यों नहीं होती है? क्योंकि अगर सोडिक सॉइल होगी तो उसमें NaCl पाया जाएगा, नमक पाया जाएगा। अगर उसमें Cl पाया जाएगा तो ये जो क्लोराइड आयन है उसको एब्जॉर्ब कर लेगा प्लांट। अब जब प्लांट के अंदर क्लोराइड आयन एब्जॉर्ब हो जाएगा तब बाद में जब उसकी हम प्रोसेसिंग करके उससे बीड़ी, सिगरेट, हुक्का, तंबाकू कुछ भी जब बनाएंगे तो उसको जब हम जलाएंगे तो बार-बार बुझ जाएगा। जैसे आपने देखा होगा कि बीड़ी कभी-कभी ऐसी होती है कि बार-बार वो बुझ जाती है, जो पीते होंगे उनको पता होगा।
तो वो बार बार बुझती इसी वजह से है क्योंकि उसके अंदर क्लोराइड कंटेंट ज़्यादा है, जिसकी वजह से वो सही से जल नहीं पा रहा है, बार बार बुझ जा रहा है। ठीक, अगर हम बात करें निकोटीन की, तो जो हमारा tobacco होता है इसमें निकोटीन बनता है तो इसके रूट में, रूट में निकोटीन बनता है और फिर वहाँ से जैसे न्यूट्रिएंट और वाटर ऊपर आता है उसी तरीके से जड़ से फिर वो जो निकोटीन बनता है वो पूरी आकर पत्तियों में फैल जाता है, फिर उन्हीं पत्तियों को हम कंज्यूम करते हैं। इसके बाद अगर हम बात करें तो पहली हाइब्रिड वैरायटी अगर tobacco की कौन सी है तो वो है जी टी एच। काफ़ी इंपॉर्टेंट वैरायटी है, ज़रूर याद कर लेना, काफ़ी बार एग्जाम में ये पूछा गया है कि tobacco की फर्स्ट हाइब्रिड वैरायटी कौन सी है, तो वो क्या है, जी टी एच वन। अगर हम बात करें Indian tobacco has two cultivar species both are tetraploid. India में दो तरीके की tobacco के स्पीसीज कल्टीवेट की जाती हैं, दो तरीके के तंबाकू की खेती होती है और दोनों की दोनों ही टेट्राप्लॉयड हैं, यानी two N equals to four X बराबर अड़तालीस क्रोमोसोम नंबर इसके अंदर पाए जाते हैं। तो जो पहली स्पीसीज है उसका नाम है निकोटियाना टोबैकम। निकोटियाना जो टोबैकम होता है वो देखने में कुछ इस तरीके का लगता है और इसके जो प्लांट की हाइट होती है वो 150 से 250 सेंटीमीटर के आसपास होती है। लार्ज एंड नैरो लीफ, इसकी जो लीव्स होती है निकोटियाना टोबैकम की, इसकी लीफ लार्ज और नैरो होती है, मतलब बड़ी बड़ी लीफ और पतली लंबी सी होती है, मतलब बड़ी सी लंबाई में पतली इसकी पत्ती जाती है। ध्यान से आप देख सकते हैं कि यहाँ पर देखिए ध्यान से, तो आपकी ये जो पत्तियाँ हैं देखिए पतली सी है और लंबी सी है। उसके बाद अगर हम बात करें तो इसके अंदर जो निकोटीन का कंटेंट पाया जाता है निकोटियाना टोबैकम के अंदर, वो 0.5 से 5.5 परसेंट के आसपास होता है, यानी कि आधा परसेंट से लेकर साढ़े पाँच परसेंट के आसपास इसके अंदर जो निकोटीन है वो पाया जाता है। Use for smoking and chewing purpose, इसको स्मोकिंग तम्बाकू के लिए यूज करते हैं और इसके साथ साथ चीविंग के लिए भी यूज करते हैं, यानी कि इससे हम सिगरेट, बीड़ी, हुक्का भी बना सकते हैं जो धुआं देता है, और दूसरा फिर हम इसको चीविंग के लिए यानी कि गुटखा तम्बाकू भी बना सकते हैं जिसको फिर हम चबा चबा के थूकते हैं, वो चीविंग पर्पज के लिए भी यूज कर सकते हैं। ग्रोइंग ऑन लाइट सॉइल, इसको ग्रो करने के लिए लाइट सॉइल में हम ग्रो कर सकते हैं। लाइट सॉइल का मतलब होता है कि ऐसी सॉइल जिसमें कल्टीवेशन करने के लिए, टिलेज ऑपरेशन करने के लिए, जब उसमें हम जुताई कर रहे हों खेत में, तो हमको ज़्यादा मैकेनिकल फोर्स लगाने की ज़रूरत ना पड़े। समझ पा रहे हो? मतलब जुताई करने में अगर ट्रैक्टर को ज़्यादा पावर लगाना पड़ रहा है तो वो हैवी सॉइल है, अगर कम पावर लगाना पड़ रहा है तो वो लाइट सॉइल है। तो लाइट सॉइल में निकोटियाना टोबैकम जो है वो अच्छे तरह से कि इसकी खेती की जा सकती है। अगर हम आगे बात करें तो निकोटियाना जो रस्टिका होता है ये किस तरीके का होता है, वो इस तरीके का कुछ देखने में लगता है। इसका प्लांट जो होता है, इसके प्लांट की हाइट छोटी होती है और इसकी जो पत्तियां होती हैं चौड़ी पत्तियां होती हैं। अब दोनों में तो बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है क्योंकि दोनों के जो जीनस है वो तो निकोटियाना ही है। थोड़ा सा डिफरेंस इतना मिलेगा कि इसकी पत्तियां जो होती हैं थोड़ा लम चौड़ाई में ज़्यादा होती हैं, जबकि उसकी पत्तियां चौड़ाई में थोड़ा कम होती हैं। अब चौड़ाई में कम होने का मतलब ऐसे नहीं कर देना कि हाँ आम की पत्तियों जैसा हो जाएगा, ऐसा नहीं है, कम होता है बस इतना समझो, थोड़ा सा कम होता है। अगर हम बात करें तो ये जो आपका टोबैकम होता है, निकोटियाना टोबैकम, उससे ये छोटा पौधा होता है। निकोटियाना रस्टिका जो होता है ये छोटा होता है। इसके अंदर जो निकोटीन कंटेंट पाया जाता है वो 3.5 टू 8 परसेंट के आसपास पाया जाता है। अगर हम ऑन एन एवरेज बात करें तो जो निकोटियाना रस्टिका होता है इसके अंदर निकोटीन कंटेंट ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है। यूज़ फॉर हुक्का, इसकी जो तंबाकू होती है इसको हम हुक्का पर्पज के लिए, चबाने के लिए और स्नफ पर्पज के लिए भी यूज करते हैं। तो इन सब पर्पज के लिए इसको यूज किया जाता है। Mostly grown in heavy soil. अब आपका जो निकोटियाना रस्टिका होता है इसको मोस्टली हम हैवी सॉइल में ग्रो करते हैं। जैसा कि मैंने हैवी सॉइल और लाइट सॉइल दोनों आपको समझा दिया है, तो इसको हम हैवी सॉइल में ग्रो करते हैं। अगर हम इंडियन tobacco की बात करें तो आर ग्रुप इंटू इंडियन जो तम्बाकू है वो कई तरीके से ग्रुप में क्लासीफाई किया गया है, जिसमें पहला जो तरीका है वो है फ्लू कर्व्ड वर्जीनिया। क्या है? फ्लू कर्व्ड वर्जीनिया। ये एक सिगरेट तम्बाकू होती है जो सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट करी जाती है। सिगरेट जो तम्बाकू होती है इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी होती है। जो सबसे सुप्रीम क्वालिटी का तम्बाकू होता है वही होता है फ्लू कर्व्ड वर्जीनिया। इसको हम सिगरेट बनाने में यूज करते हैं। एक से एक सिगरेट आते हैं जो बहुत काफ़ी महंगे महंगे होते हैं, जो सिगरेट वो इसी तंबाकू के पत्ती से बनाए जाते हैं। Cover 30 percent area and 20 percent production. अगर हम तंबाकू में बात करें तो आपका जो ये एफ सी वी जो टाइप है तंबाकू का, ये लगभग 30 परसेंट एरिया कवर करता है और इसके साथ साथ लगभग 20 परसेंट टोटल प्रोडक्शन में इसका हाथ होता है। दूसरा प्रकार का जो तंबाकू होता है वो होता है नॉन वर्जीनिया टाइप। ये इसको बनाने के लिए, ये मेनली बीड़ी बनाने के लिए, हुक्का बनाने के लिए और चबाने वाला तंबाकू बनाने के लिए यूज किया जा सकता है। आपको अंदाज़ा तो लग ही गया होगा कि जो बीड़ी होती है बहुत महंगी नहीं होती है, हुक्का वाला तंबाकू भी बहुत महंगा नहीं होता और चीविंग तंबाकू भी बहुत महंगा नहीं होता है। तो यानी कि जो पहली क्वालिटी थी उससे अगर कुछ कम हो जाएगी क्वालिटी तो उसको नॉन वर्जीनिया वाला बोल देंगे। इसका एरिया सबसे ज़्यादा है, सत्तर परसेंट एरिया में लगभग यही ग्रो किया जाता है और इसका प्रोडक्शन भी बहुत ज़्यादा है, लगभग अस्सी परसेंट एरिया में इसका प्रोडक्शन होता है। इसके साथ साथ कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो वन लाइनर टाइप के हैं वो जान लेते हैं। कुछ इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजी भी तंबाकू से रिलेटेड है उसको समझ लेते हैं। उसमें जो पहली टर्मिनोलॉजी है वो है टॉपिंग।
टॉपिंग का मतलब होता है कि जो सबसे ऊपरा पार्ट, ऊपरी पार्ट होता है, जैसे मान लो ये तंबाकू का जो मेन ब्रांच है, जो मेन बिल्कुल ज़मीन से निकला है, बिल्कुल सीधा सीधा जो ऊपर गया है, उसमें ऊपर के पार्ट को थोड़ी सी पत्तियों के साथ तोड़ देना, यहाँ से काट के अलग कर देना को बोलते हैं हम topping. Removal of flower head either alone और with few upper top leaves from the plant to improve the size and quality for the leaves. ऊपर के जो इतना पार्ट होता है उसमें बड को और बड के साथ साथ कभी-कभी पत्तियों के भी तोड़ के निकाल दिया जाता है, इसी को हम बोलते हैं टपिंग। टपिंग करने से फ़ायदा यह होता है कि हमारे जो बगल की पत्तियां होती हैं, इन पत्तियों की क्वालिटी इम्प्रूव हो जाती है, प्लांट की जो हाइट होती है वो कम हो जाती है और हमारा जो प्रोडक्शन है वो बढ़ जाता है, क्योंकि पत्तियां ही हमारा प्रोडक्शन है और पत्तियां अगर बढ़ेंगी तो हमारा फ़ायदा ही फ़ायदा है। डिसकरिंग क्या होता है? जब हम टॉपिंग कर देते हैं, बात समझो, जैसे मान लो कि एक ऐसे ही हमने टॉपिंग कर दिया, अब ऊपर जब हमने टॉपिंग कर दिया तो जितना भी न्यूट्रिएंट प्लांट एब्जॉर्ब करेगा ये ऊपर तो जाएगा नहीं, क्योंकि यहाँ पर कट लग गया, मतलब काट दिया गया है, अब ऊपर तो है ही नहीं। तो जो न्यूट्रिएंट है वो अगल बगल जाने लगेगा, जो अगल बगल की पत्तियां हैं ये न्यूट्रिएंट यहाँ सप्लाई होने लगेगा। अब जब बगल में न्यूट्रिएंट सप्लाई होने लगेगा तो हर पत्ती के जड़ के पास यहाँ पर जो हर पत्ती का जो बिल्कुल ज्वाइंटिंग पॉइंट होता है वहाँ पर बड होती है, ठीक, हर पत्ती के ज्वाइंटिंग पर बड होती है और हर बड से स्प्राउट निकल सकता है। तो यहाँ पर आप ध्यान से देख सकते हैं कि यहाँ पर देखो कि ये स्प्राउट निकल रहा है, एक सकर निकल रहा है, जिसको हम सकर बोलते हैं। ध्यान से अगर देखोगे तो ये एक छोटा सा दिख रहा होगा, अगर वीडियो को हाई क्वालिटी में करोगे तो यहाँ दिखेगा। तो जब हम टपिंग कर देते हैं, टपिंग के सात आठ दिन के बाद फिर ये बड ग्रो होनी शुरू हो जाती है। लेकिन अगर ये बड ग्रो हो जाएगी तो जो न्यूट्रिएंट है, जो टपिंग के वजह से पत्तियों के पास न्यूट्रिएंट आने वाला था, वो इस बड को मिल जाएगा, तो हमारी पत्तियों को फिर कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो इसलिए हम इसको काट देते हैं, इसको तोड़ देते हैं, छोटा सा जो बड निकलता है उसी को हम बोलते हैं डिसबडिंग। डिसबडिंग करने से फिर अब यहाँ से भी न्यूट्रिएंट नहीं जाएगा, तो अल्टीमेटली जितना भी न्यूट्रिएंट है वो सब पत्तियों की तरफ ही डाइवर्ट हो जाएगा, ठीक। उसके बाद the main aim of topping and disbudding is to divert energy of nutrient from the flower head to leaves. मतलब फ्लावर व्लावर के आसपास छोड़कर जितनी भी प्लांट की एनर्जी है वो सब पत्तियों की तरफ डाइवर्ट हो जाए। <coughs> उसके बाद अगला जो पॉइंट है वो है priming, removal of mature leaf. जब हम प्राइमिंग की बात करते हैं तो जैसे जब tobacco का पौधा बहुत बड़ा सा हो जाता है तो जो इसके नीचे की पत्तियां होती हैं वो सबसे पहले मैच्योर हो जाती हैं, तो जो मैच्योर पत्तियां होती हैं उनको हम तोड़ लेते हैं। रिमूवल ऑफ मैच्योर लीफ, जो नीचे की पत्तियां होती हैं वो मैच्योर होकर हल्की सी पीली पड़ने लगती हैं, तो उन्हीं को हम तोड़ लेते हैं। इसी तोड़ने को ही हम बोलते हैं priming. Either harvested need five to six priming, sorry entire harvesting.
जब हम पूरे प्लांट को हार्वेस्ट करना स्टार्ट करते हैं तो ऐसे नहीं होता कि एक ही बार में हार्वेस्ट कर लो। क्यों? क्योंकि अगर एक ही बार में हार्वेस्ट कर लेंगे तो जो पत्तियाँ ऊपर की बहुत बड़ी नहीं हुई थी उन पत्तियों में निकोटीन की कमी हो जाएगी और उन पत्तियों में तीखापन आ जाएगा, वो कड़वी कड़वी हो जाएंगी, तो उनकी क्वालिटी ख़राब हो जाएगी। इसी वजह से हम पाँच से छः बार में इसकी प्राइमिंग करते हैं। नीचे की पत्तियां तोड़ लेते हैं, फिर उसके बाद कुछ दिन बाद फिर उसके ऊपर की पत्तियां, फिर उसके ऊपर की, इसी तरीके से लास्ट में जाकर फिर पूरे पौधे को तोड़ते हैं। Use in cigarette and wrapping tobacco. ये जो प्राइमिंग के थ्रू हार्वेस्ट करी गई पत्तियां होती हैं इनको सिगरेट बनाने में यूज किया जाता है और रैपर तंबाकू बनाने में इसको यूज करते हैं, यानी कि सिगरेट और बीड़ी बनाने के लिए यूज करते हैं। जबकि जो हुक्का तंबाकू है या जो चैनी खैनी बनाने वाला तंबाकू है, इन तंबाकुओं को अगर हम डायरेक्ट काट देते हैं मैच्योरिटी के बाद तो कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं होती है। लेकिन चूंकि हमको सिगरेट में अच्छी क्वालिटी चाहिए तो इसीलिए हम उसको पाँच से छः प्राइमिंग के थ्रू फिर हम हार्वेस्ट करते हैं। अगर हम क्योरिंग की बात करें तब जब हम प्राइमिंग कर लेते हैं, पौधे को तोड़ लाते हैं पत्तियों को, तो वो पत्तियां हरी होती हैं। अगर हम उनको सुखाएंगे नहीं तो वो फंगस उसमें डेवलप हो जाएगा, तो उनकी क्वालिटी ख़राब हो जाएगी। उसको पैकेजिंग के लायक बनाने के लिए फिर हम उसको सुखाते हैं। <coughs> लेकिन इसको सुखाने का तरीका दूसरा होता है। ऐसा नहीं होता है कि धूप में रख दो और सूख जाए। इसको सुखाने के लिए प्रॉपर एक मैकेनिज्म होता है, उसके हिसाब से उसको सुखाया जाता है। It is essentially a drying process whereby most of the moisture of leaf is removed to impart required color, texture and aroma to the final product. Curing करते हैं हम जब हम पत्तियां मैच्योर लीव्स हार्वेस्ट कर कर लाते हैं फार्म से, तो क्या करते हैं फिर उसको ऐसे हम लटका देते हैं। ऐसे एक बड़ा सा घर होता है उसी के अंदर ऐसे लटका देते हैं, जिससे जो पत्तियां हैं इनके अंदर का जो मॉइस्चर है वो बाहर निकल जाए। जब इनके अंदर का धीरे धीरे मॉइस्चर, इसमें हीटिंग दी जाती है, हीटिंग दे देते हैं, कभी धुआं देते हैं, अलग तरीके कई तरीके का इसकी क्योरिंग की प्रोसेस होती है। इससे जो पत्तियां हैं वो धीरे धीरे सूखती हैं। सूखने से इनमें एक प्रॉपर अच्छा सा सुंदर सा ब्राउन ब्राउन का कलर आ जाता है, इनका टेक्सचर भी अच्छा हो जाता है और इनके अंदर एक अच्छी सी एरोमा आ जाती है जिससे इनका सुगंध बढ़ जाता है। तो इसको करने की प्रोसेस को ही बोलते हैं क्योरिंग। ये देखिए आप यहाँ पर क्योरिंग हो रही, पत्तियाँ ऐसे लटकाई गई हैं और यहाँ पर इसे गर्म हवा डाली जाती है, चाहे धुआं डाला जाता है, जिससे फिर ये कमरे को गर्म किया जाता है, जिससे इनके अंदर का जो मॉइस्चर है वो धीरे धीरे सूख जाए।
अगर एग्जाम्पल की बात करें तो flue curing use for cigarette, जो फ्लू क्योरिंग होती है, धुएं वाला जो प्रोसेस होता है, इसको यूज करते हैं किसमें, सिगरेट वाली तम्बाकू बनाने के लिए। सिगरेट वाली तम्बाकू जो होती है वो तम्बाकू में सबसे अच्छी क्वालिटी की तम्बाकू होती है। इसको ग्रो करना भी बहुत प्राइम तरीके से ग्रो किया जाता है, क्योरिंग भी, और उसके बाद फिर इसकी पैकेजिंग भी बहुत प्राइम होती है, तभी इसका एक एक सिगरेट का दाम काफ़ी महंगा होता है। वैसे मैं यूज नहीं करता तो मुझे पता नहीं है, लेकिन होता होगा कुछ। तो आपकी जो tobacco थी और tea जो थी वो ख़त्म हुई। मिलते हैं दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।